Hello friends, welcome to our channel Being Doctor. तो देखिए गाइज, आज हम लोग बात करने वाले हैं क्षार कर्म पे, ठीक है। तो ये तीसवा अध्याय में है और आपके वाग्भट जी ने जो क्षार कर्म बताया है वो हम लोग आज देख लेंगे। तो इस वीडियो को पूरा देखिए गाइज। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए, क्योंकि हम लोग ऐसे ही आयुर्वेद की वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं क्षार कर्म पे। देखिए क्षार कर्म क्या है, बेसिकली आपको क्षार, पहले क्षार क्या होता है वो समझ लेते हैं। क्षार को कहते हैं इंग्लिश में पॉजिटिव अल्कलीज, ठीक है। अब पॉजिटिव अल्कलीज कहते हैं, ठीक है। तो अल्कलीज मतलब क्या होता है, जिनका पीएच जो है वो सेवन से ज्यादा होता है, वैसे वैसी चीजें जो होती है उनको अल्कलीज कहते हैं, ठीक है। अब क्षार देखिए यहाँ पे पॉजिटिव अल्कलीज बोला गया है, इसमें क्या होता है, कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है। कॉम्बिनेशन ऑफ ड्रग्स होते हैं जिनमें किसका टेस्ट ज्यादा होता है, एक तो आपका पंजेंट है तो कटु टेस्ट ज्यादा होता है, और आपका जो है सॉल्ट यानी लवण जो रस है आपका वो ज्यादा होता है, टेस्ट यानी रस, ठीक है। जो आपके षड रस बताए गए हैं, मधुर आम्ल लवण तिक्त कटु कषाय, तो उनमें से कौन सा होता है सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा होता है कटु और लवण जो है आपका लवण रस होता है। अगला देखिए आप यहाँ पे जो क्षार की जो प्रॉपर्टीज है, क्षार कौन कौन से गुण रखता है, प्रॉपर्टीज रखता है। अब क्षार में जो है वो पेनिट्रेटिंग प्रॉपर्टी, मतलब ये भेद भेदने की प्रॉपर्टी रखता है, ठीक है। इसमें हॉट प्रॉपर्टी है, hot property in the sense आपको जो उष्णता है वो कैरी करता है क्षार, ठीक है। अगला बोला है दहन, दहन यानी बर्निंग, बर्निंग यानी आपको अच्छे से पता है डाइजेस्टिंग, और आगे है टीयरिंग, टीयरिंग मतलब फाड़ना, ठीक है। तो फाड़ने की प्रॉपर्टी भी कौन रखता है, क्षार रखता है। डिसॉल्विंग प्रॉपर्टी है क्षार में, ठीक है। आपका जो क्लीनिंग प्रॉपर्टी है, क्लीन कर देता है, ठीक है, मतलब क्लीन करके हील करता है, उसको भी क्षार की प्रॉपर्टी ही बोली गई है यहाँ पे, ठीक है। अगला देखिए, अगला बोला गया है कि ये वर्म इन्फेस्टी-, इन्फेस्टेशन में, वर्म इन्फेस्टेशन क्या होता है, जो आपकी आंतड़ियां होती है, ठीक है, आपका जो लार्ज इंटेस्टाइन या फिर जो इंटेस्टाइन्स होती है उनमें क्या होता है, जो वर्म है वो पार कर, आर पार हो जाती है, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं, वर्म इन्फेस्टेशन बोलते हैं। इनडाइजेशन हो गया, आपकी ओबेसिटी हो गई, फिर जो बोला गया वो पॉइजन की कॉम्प्लिकेशंस हो गए। यहाँ पे देखिए आप ओबेसिटी, पॉइजन की कॉम्प्लिकेशन जो भी है, इन सब में क्या है, क्षार यूज करना है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं क्षार ये जो है सुप्रीम क्यों है, सबसे ज्यादा सही क्यों है, सबसे ज्यादा ऊंचा क्यों है क्षार, ठीक है, पूरे आयुर्वेद में। अब क्षार, क्षार को सबसे ज्यादा ऊंचा इसलिए बोला गया है कि वा-, क्षार वो चीज है जहां पे आपके जो है शस्त्र, जो आपके इंस्ट्रूमेंट है वो फेल हो जाते हैं, पहुंचना फेल हो जाते हैं, वहां पे क्षार यूज किया जाता है। ये एक्सीजन में भी यूज हो जाता है, इंसिजन में भी यूज होता है, एक्सट्रैक्शन में भी यूज हो जाता है, स्कैरिफिकेशन में भी यूज हो जाता है, इसलिए इसको सुप्रीम बोला गया है, सबसे ऊपर बोला गया है, ठीक है। अब जैसे नेजल पॉलिप्स, मैलिग्नेंट ट्यूमर हो गए, क्रोनिक अल्सर हो गए, क्रोनिक अल्सर मतलब बहुत दिन से अल्सर हो रखा है किसी को, ठीक है। अब विटिएशन ऑफ दोषा मतलब दोषा आपके त्रिदोषा सम स्टेट से बिगड़ चुके हैं, खराब हो चुके हैं, उन सब में क्या है, जो क्षार कर्म है वो सबसे ज्यादा सही है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इसको इंटरनली भी हम लोग डिफिकल्ट जो कंडीशन है उनमें इंटरनली मतलब अंदर से दे सकते हैं, ठीक है। तो ये था आप क्षार क्यों सुप्रीम है, क्योंकि क्षार इसलिए सुप्रीम है क्योंकि देखिए आप जो भी इंस्ट्रूमेंट्स है, जो भी आपके एसेसरी इंस्ट्रूमेंट्स है, वो जब फेल हो जाते हैं कुछ डिजीज को ठीक करने में, तब आप क्या किस ऑप्शन पे जाओगे, क्षार कर्म के ऑप्शन पे जाओगे, ठीक है। अगला बोला गया है क्षार के टाइप्स। यहाँ पे देखिए क्षार के टाइप्स आपको दिख रहा होगा नीचे की तरफ। यहाँ पे देखिए अभ्यंतर परिमार्जन और बाह्य परिमार्जन, मतलब क्या है, इंटरनल एडमिनिस्ट्रेशन और एक्सटर्नल एप्लीकेशन। अब ये देख लेंगे हम लोग क्या है। यहाँ पे देखिए गाइस अभ्यंतर परिमार्जन, अभ्यंतर परिमार्जन कुछ है ही नहीं, आपको पाइल्स हो रखा है, पाइल्स हो रखा है किसी को, इंडाइजेशन की बीमारी है, फिर आपके एब्डोमिनल ट्यूमर, असाइटिस, असाइटिस मतलब क्या होता है, जो आपके जो फ्लेटस है, फ्लेटस यानी आपको जो गैस है, गैस जिस जम जाती है ना पेट में, तो उसको असाइटिस बोला जाता है शब्द सरल सी भाषा में, ठीक है। फिर आपके आर्टिफिशियल पॉइजनिंग, पॉइजनिंग किसी को, किसने पॉइजन खा लिया तो आप क्या दोगे उसको, अभ्यंतर प्रयत्न जो है वो अभ्यंतर परिमार्जन जो है वो दोगे, ठीक है। अब आगे देखिए उसको बोला गया है बाह्य परिमार्जन। बाह्य परिमार्जन में क्या है, जिसको एक्सटर्नल पाइल्स हो रखा है, फिस्टुला हो रखा है, फिर आपके ब्लैक मोल्स और स्किन रिलेटेड डिसऑर्डर जो भी है, ठीक है, स्किन रिलेटेड डिसऑर्डर जैसे वार्ड्स हो रखा है किसी को, ठीक है, मस्सा मोस हो रखा है, ठीक है, तो उसमें क्या देना है आपको, बाह्य परिमार्जन देना है। अगला देखिए यहाँ पे आप, अगला है कॉन्ट्रा इंडिकेशंस फॉर क्षार प्रयोग। कॉन्ट्रा इंडिकेशन क्या होता है, मतलब जो आपको नहीं देना है, ठीक है, इन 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 कंडीशंस में आपको क्षार प्रयोग नहीं करना है। अब कौन सी कंडीशन है वो, पित्त रोग हो गया, रक्तज रोग हो गया आपके, ठीक है, फीवर हो गया, डायरिया हो गया, वात, किसी को वात की बीमारी है, किसी का हार्ट में बीमारी है, किसी कोई प्रेग्नेंट है, प्रेग्नेंट औरत है जैसे, ठीक है, मेंस्ट्रुएशन किसी के पीरियड चल रहे हैं, किसी को इंडाइजेशन हो रखा है, चाइल्डहुड में, ओल्ड एज में आपको क्षार नहीं देना है, क्योंकि ये क्या हो सकता है, हानिकारक हो सकता है उस पर्सन की हेल्थ के लिए, ठीक है, समझो आप। अगला है देखिए यहाँ पे बोला गया है contra indicated places and season. अब कि कौन से कौन से ऋतुओं में, कौन से कौन से जगहों पे आपको नहीं देना है। देखिए आप सबसे पहले तो आप समझिए वाइटल पॉइंट्स, वाइटल पॉइंट्स कौन से, वेन्स हो गया आपके, टेंडन्स हो गया, आप भी तो समझते हो ना, आपकी वेन्स, शीरा, ये सब जो है वो वाइटल पॉइंट्स है। कार्टिलेजेस, बोन्स हो गया आपके, नेल बेड हो गया जैसे पेनिस, टेस्टिकल्स हो गए, ठीक है, अम्बिलिकल रीजन हो गया, और लेस मस्कुलेचर एरिया मतलब जहाँ पे मसल कम है आपकी, ठीक है, जहाँ पे फैट कम है, वह उस जगह पे आपको कभी भी क्षार कर्म जो है नहीं देना है। अब देख लेते हैं सीजन्स के हिसाब से, देखिए वेरी कोल्ड और वेरी हॉट रेनी सीजन देखिए यहाँ पे क्या बोला गया है, if should it should not be applied in season जो कि वेरी हॉट है, वेरी कोल्ड है, बहुत ज़्यादा हॉट, बहुत ज़्यादा ठंडी हो रही है, जैसे ग्रीष्म ऋतु में आपको नहीं देना है, वर्षा ऋतु में आपको नहीं देना है क्षार, फिर आपको जैसे हेमंत ऋतु में बहुत ठंडी होती है तो नहीं देना आपको क्षार, ठीक है। अगला बोला गया है क्षारपाक विधि। क्षारपाक विधि कुछ नहीं है, क्षार, क्षार को बनाया, बनाया क्या जाता है और क्षार, क्षार में अलग अलग चीज़ें क्या क्या होती है ना, वो आपको क्षारपाक विधि में बोली गई है। अब मैं आपको क्षारपाक विधि क्या है वो बता देता हूँ। देखिए गाइस, देखते रहिए स्क्रीन पे और देखिए यहाँ पे क्षारपाक विधि कुछ है ही नहीं। इसमें क्या होता है, मध्यम पाक, ठीक है, मध्यम क्षार, मृदु क्षार और आपका तीक्ष्ण क्षार, ये तीन टाइप के क्षार बनते हैं, ठीक है। अब वो कैसे कैसे देते हैं, क्या क्या होता है उनमें, वो हम लोग आगे देख लेंगे। सबसे पहले आप समझते हैं मध्य क्षार क्या होता है। मध्य क्षार में कुछ नहीं होता, एक काला मुश्कक जो ट्री होता है, एक काला मुश्कक ट्री होता है, उसके पास जो है आपका Doctor जाएगा और Doctor क्या करेगा, वहां पे जाके प्रेयर करेगा, ठीक है, प्रेयर करेगा गॉड्स को। अब कौन से गॉड को, जो पेड़ों के भगवान है उनको प्रेयर करेंगे। उनको प्रेयर करने के बाद क्या होगा, वो अगले दिन, अगले दिन जाएगा सुबह जल्दी, और जल्दी जाके जैसे ही सनराइज होगा, मतलब सूर्य उदय के बाद आपका वहां पे जाके उन, उस जो पेड़ है उसकी टहनियां काट देगा, ठीक है। अब उसकी टहनियां काट दी जो कि ईस्ट नॉर्थ डायरेक्शन में है, ईस्ट डायरेक्शन में और नॉर्थ डायरेक्शन में जो भी टहनियां है वो काट देगा। अब काट दी, ठीक है। अब वैसे ही आपको क्या करना है, अलग अलग द्रव्य बताए गए, बहुत सारे द्रव्य बताए गए। अब ज्यादा आपको लर्न नहीं रखना, एक दो के नाम याद रख लिए, जैसे मैंने याद रख लिया चित्रक, ठीक है। अब काला मुश्कक ट्री के साथ चित्रक के और बहुत सारे ऐसे मैं लिख दूंगा, बहुत सारे द्रव्य के जो है टहनियां काट दी। अब उनके साथ क्या क्या, रूट, फ्रूट और लीव्स, ये सब क्या आपको क्या करना है, एक जगह जमाना है, ठीक है। आपने जगह जमा दिया। अब आपका जो है लाइमस्टोन लेना है आपको, ठीक है, लाइमस्टोन का क्रिस्टल लेना है, उसको भी साथ में इन सबके जमा देना है। जमा दिया आपने। अब इन दोनों को आग लगा दीजिए आप, ठीक है, आग लगा दी दोनों को, आप क्या बन, राख बन जाएगी, ठीक है, राख बन गई, ऑब्वियस बात है राख बन जाएगी। राख में आप चार, चार बार पानी ऐड कीजिए, चार बार आपको गौमूत्र ऐड कीजिए, ठीक है, गौमूत्र ऐड कीजिए, उसको अच्छे से हिलाइए, इस पेस्ट को है ना जो अच्छे से हिलाइए, फिल्टर कर लीजिए क्लॉथ से, ठीक है, आप कपड़े से छान लीजिए। छानने के बाद क्या करना है आपको दोस्तों, देखिए यहाँ पे क्लियर रेड थिक जो है लिक्विड ऑब्टेन हो जाएगा। इस लिक्विड को आप क्या कीजिए, ओवन में डाल दीजिए, ठीक है, ओवन में अच्छे से कुक कीजिए, अच्छे से पकाइए इसको। पकाने के बाद क्या करना है इसको, देखिए आपको वापस इसमें लाइमस्टोन डालना है और पेस्ट ऑफ एक्सक्रीटा, मतलब जो आपके जो वेस्ट प्रोडक्ट है, जैसे आपके पीकॉक हो गए, फैल्कन हो गया, जो आपके इनके जो एक्सक्रीटा है, जैसे कॉक हो गया आपके जो, ठीक है, इन सब के एक्सक्रीटा आपको उसमें डालना है। Bile juice of animals and birds, अब बाइल जूस जो एनिमल्स और बर्ड्स में मिलता है वो भी आपको इसमें डालना है। इसमें आप सेंधव लवण डालते हैं और कॉन्क शेल एक्स्ट्रा डालते हैं, ठीक है। अब इसको लाल होने देना है, लाल होने देना है, एक आयरन पैन पे लाल होने देना है, लेना है आयरन पैन पे लेके लाल होने देना है, इतना गर्म कर लीजिए। उसके बाद गर्म करने के बाद इसको एकदम कूल कर लीजिए।
कूल करने के बाद देखिए आपको क्या करना क्या है, इसको फिर आप वापस आप बारले में, बारले में रख दीजिए, ठीक है, बारले में आप रख दीजिए, वापस ये इसको प्रिजर्वेशन होता रहेगा, ठीक है। ये, ये क्या हो गया आपका मध्यम क्षारपाक। मैंने क्या क्या बोला, पहले आप वो टहनियाँ काटिए, ठीक है, उसमें लाइमस्टोन डालिए, लाइमस्टोन डालने के बाद ऐश लीजिए, राख ले लिया आपने, राख लेने के बाद आपको क्या करना है, चार बार पानी मिलाइए, चार बार गौमूत्र मिलाइए, ये मिलाने के बाद छान लीजिए, छानने के बाद आपको उसको पकाना है, बस पका के वापस ठंडा कर लीजिए, इतना ही है और कुछ है ही नहीं, ठीक है। अगला देखिए आप, अगला मैं बोलता हूँ आपको मृदु क्षारपाक। देखिए मृदु क्षारपाक विधि सिमिलर है किसके, मध्यम क्षारपाक के। मध्यम क्षारपाक में जो किया था वैसे ही करना है, बस इसमें क्या नहीं करना है आपको, एक नहीं करना है, वो है प्रतिवाप, प्रतिवाप द्रव्य जो है वो नहीं डालना है, ठीक है। अब तीक्ष्ण क्षारपाक, तीक्ष्ण क्षारपाक में क्या बोला गया है, मध्यम क्षारपाक की तरह कीजिए वापस, और वापस क्या कीजिए, यहाँ पे प्रति, प्रतिवाप द्रव्य डालिए और ऐश ऑफ, अ, लंगाली, दंती, चित्रक और बहुत सारे द्रव्य जैसे कि, जैसे कि वाच हो गया और बहुत सारे द्रव्य बोले गए हैं, इन सबको ऐड कीजिए आप। ऐड करने के बाद आपको सात दिन बाद जैसे कि डिजीज की कंडीशन है वो देख के आपको क्षार, ये तीक्ष्ण क्षार देना है, ठीक है। अब ये तो होगी क्षार की अलग-अलग चीजें होगी, जैसे मध्यम क्षार बोल दिया मैंने, मृदु क्षार बोल दिया, तीक्ष्ण क्षार, और कब कब कैसे कैसे किस चीज तरीके से बनाना है अब आपको देना है, ठीक है। अब किन किन को देंगे देखिए आप, तीक्ष्ण क्षार आप अर्बुद, अर्बुद वाले पेशेंट में, अर्बुद क्या होता है देखिए आप, अर्बुद एक ट्यूमर होता है, ठीक है। अब ट्यूमर वाले पेशेंट में दे सकते हैं, और वात वाले, वात कफ जिनका बिगड़ गया उनमें दे सकते हैं। अब वात कफ और मेद वाले पेशेंट में तो मैंने याद रख लिया जैसे वी के एम, ठीक है, वी के एम करके तीक्ष्ण क्षार मैं दे सकता हूँ। मध्यम क्षार जो है आप अर्बुद में और पेशेंट, ऐसे पेशेंट जिनमें मॉडरेट स्ट्रेंथ है, ठीक है, मध्यम बल है, मध्यम बल वाले पेशेंट में आपको जो है मध्यम क्षार देना है। मृदु क्षार सॉफ्ट वाला, सॉफ्ट वाला क्षार किसको देंगे आप, ठीक है, माइल्ड वाला, तो वो देंगे आप देखिए अर्श वाले प्रेजेंट पेशेंट को जिसको पाइल्स हो रखा है, अर्श माने पाइल्स जिसको हो रखा है, जिसके पित्त और रक्त के रोग हो रखे हैं, उनको आप जो है वो कौन सा क्षार देंगे, मृदु क्षार देंगे। अब बात कर लेते हैं इनकी पोटेंसी के ऊपर। अगर किसी क्षार की पोटेंसी वीक लग रही है तो उसमें वापस जो है अल्कलाइन सोल्यूशन जो है मिक्स किया जाएगा, ठीक है। उसकी अल्कली, अल्कलाइन जो, अ, है वो अल्कलाइन, अल्कलिनिसिटी जो है वो बढ़ाई जाएगी, ठीक है, अल्कलाइन उसे वापस बनाया जाएगा, ठीक है। अगला देख लीजिए क्षार के गुण, दस गुण बताए गए हैं, ये आपको जो है बाय हार्ड होने चाहिए। देखिए गाइस बाय हार्ड होंगे तो ये आप लिख पाएंगे, नहीं होंगे तो आप नहीं लिख पाओगे, ठीक है। तो दस, दस क्षार गुण कौन से बताए गए हैं, नाइदर टू स्ट्रॉन्ग, ज्यादा, ज्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होने चाहिए, ठीक है। फिर बोला है not to week, ज्यादा वीक भी नहीं होने चाहिए, सॉफ्ट होने चाहिए, स्लाइमी होने चाहिए, स्लाइमी यानी चिपचिपे से होने चाहिए, ठीक है। क्विक इन एक्शन, एकदम एकदम तुरंत एक्शन होना चाहिए उनका, ठीक है। वाइट इन कलर होना चाहिए और स्मॉल पिक, आप, आपने क्षार को गिरा दिया नीचे तो एक है ना ऐसा मतलब खड़ा खड़ा सा बन जाना चाहिए, ठीक है, उसको खड़ा सा क्षार बनना बनना चाहिए, ठीक है। मतलब एकदम वो सपाट नहीं हो जाना चाहिए, जो आप जैसे आपने कुछ गिरा दिया, पेस्ट गिराई है आपने कोई, ठीक है, तो ऐसा तो नहीं होगा कि पूरे फ्लोर के साथ ही पूरा मिक्स हो गई, ऐसा तो नहीं होगा ना, तो वैसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। आपका इजीली डिजॉल्विंग मतलब जल्दी ही घुल मिल जानी चाहिए, ठीक है। और आगे जो बोला है नॉन एक्सक्यूडेशन, और एक लास्ट है कॉजिंग लिटिल पेन, मतलब एकदम कम पेन होना चाहिए, ठीक है। ऐसा वाला क्षार जो है वो आपको यूज करना है, यही क्षार जो है इन्हीं गुणों के साथ आपको यूज करना है। आ, और जो बोले गए हैं क्षार के जैसे गुण बोले गए हैं वो सकिंग का गुण है, ठीक है, सकिंग का है, फिर हर जगह फैलने का गुण है, और ये क्या है जो डिजीज है उसको रूट कॉज से ही मिटा देता है, एकदम रूट कॉज से हटा देता है। फिर ये क्या करता है, एलिमिनेट दोषा, जो भी आपकी बॉडी में दोष है, जो भी आपकी बॉडी में विकार आ रखे हैं ना, उन सबको है ना हटा देता है, एकदम सबसाइड कर देता है और मिटाने की कोशिश करता है, ठीक है। देखिए दोस्तों स्क्रीन पे आपको दिख रहा है कि इक्विपमेंट्स क्या क्या लगेंगे क्षार कर्म में। देखिए आपको इक्विपमेंट बता दो, कॉटन लगेगा, विक लगेगा, प्रोब लगेगा, आपकी घी लगेगी, हनी लगेगी, मध मतलब जो होता है आपका, और बहुत सारी चीज़ें लगती है, जैसे मिल्क लगता है, वाटर लगता है, कोल्ड पेस्ट लगती है, ठीक है, क्योंकि बर्निंग सेंसेशन होता है क्षार, क्षार कर्म के बाद एकदम पेशेंट को, ठीक है। बेड लगेंगे, चेयर लगेंगे, और जो भी अरेंजमेंट है वो सारी लगेगी आपको, ठीक है। और एक कोई तो शार्प इंस्ट्रूमेंट भी लगेगा, क्योंकि आपको वहाँ पे जो है कट भी देना होता है, ठीक है। अब जैसे क्षार कर्म हम लोग देख ही लेते, चलिए क्षार कर्म में क्या है, आपको पेशेंट को लेटाना है, लेटाने के बाद आपको अटेंडेंट जो भी आपके परिचारक जो होते हैं साथ में, उन सबको बोलना है, उनको पेशेंट को आप धर लीजिए। धरने, धरने का कारण यही है क्योंकि क्षार कर्म में क्या होता है, बहुत वेदना होती है, ठीक है। वेदना होने से पेशेंट क्या है, हड़बड़ा जाएगा एकदम, तो उसको पकड़ लेना है, ठीक है। पकड़ के आपको क्या करना है, पंचर करना है उस जगह पे जहाँ पे आपको डिजीज हो रखा है, नाइफ से स्क्रैच करना है, वो जगह क्लीन करनी है एक बार, और अल्कली वहाँ पे जो है मेटल रॉड से लगाना है। ये जो क्षार है ना वो मेटल रॉड से लगाया जाता है और किसी चीज से नहीं लगाना है आपको, ठीक है। इसके बाद क्या करना है आपको, हंड्रेड सेकेंड्स, हंड्रेड सेकेंड्स मतलब सौ सेकेंड वेट करना है आपको, सौ सेकेंड रुकना है, देखना है कुछ और कॉम्प्लिकेशन तो नहीं आ रही है। अब गुद अर्श, ह्यूमोरॉइड्स, ह्यूमोरॉइड जिसको पाइल्स की बीमारी है, देखिए गुद अर्श जो है वो पाइल्स को ही बोला जाता है, ठीक है, बहुत कॉमन है बीमारी है। आपको क्या करना है, प्रोटो प्रोक्टोस्कोप, प्रोक्टोस्कोप की स्लिट होती है, देखिए प्रोक्टोस्कोप होता है ऐसा, प्रोक्टोस्कोप होता है आपका, प्रोक्टोस्कोप ऐसा होता है, ठीक है, ऐसा प्रोक्टोस्कोप है, यहाँ पे एक है ना स्लिट होती है ऐसी, ठीक है, जिससे जो है आपको दिखता है कि कहाँ अल्सर है। अब ये प्रोक्टोस्कोप क्या करते हैं, आपके एनएस रीजन में डालते हैं और घुमा देते हैं, ठीक है, और देखते हैं कि कहाँ पे जो है आपके जो पाइल्स है वह कहाँ पे है, उसको लोकेट करते हैं। अब पाइल जैसे लोकेट हो गया प्रोक्टोस्कोप से, तो आपको क्या करना है, रॉड से क्षार लेना है और रॉड, रॉड से आपको वो क्षार पे उस जगह पे लगा देना है, और फिर आपको जो है हंड्रेड सेकेंड वापस वेट करना है।
अगला देखिए, अगला मैंने बोला है, देखिए वर्तम, ठीक है। वर्तम क्या है, वर्तम रोग जो है वो आंखों का रोग है। आंखों में क्या करना है आपको, आंखों में जब क्षार दे रहे हैं, मैंने पहले भी बता दिया आपको कि क्षार कहाँ कहाँ पे नहीं देना, आंखों में नहीं देना है, पर आप किस में दे सकते हो, आंखों में सिर्फ आई लीड पे दे सकते हो। आई लीड में भी देते हुए आपको कॉर्निया को क्या करना है, कॉटन स्वैब से, कॉटन से आपके जो है उसको ढक लेना है ताकि क्षार उस पर ना लगे। और यहाँ पे जो है लोटस के पेटल से, लोटस के पेटल मतलब आपको जो है कमल का फूल है ना, उसकी जो पंखुड़िया है उसके पेटल से आपको जो है क्षार लगाना है, ठीक है। उससे आपको जो है क्षार लगाना है ताकि थिन क्षार लग जाए, एकदम मोटा मोटा सा ना लगे और पेशेंट को कोई भी जो है दिक्कत ना हो, ठीक है। अगला है नासा, नासा रोग और कर्ण रोग। अब नासा रोग और कर्ण रोग क्या है, जैसे नोजल पॉलिप्स हो रखे हैं, ठीक है, मैलिग्नेंट ट्यूमर्स हो रखा है किसी को, और उसको क्या करना है, आपको सन की तरफ फेस करके शिट बोलना है, बैठ जाए भैया, बैठ गया। अब उसको बैठने के बाद क्या है, उसके नेजल नॉस्ट्रिल जो है उनको, उनका ध्यान रखते हुए आपको जो है क्षार लगाना है वहां पे और 50 सेकंड वेट करना है। और वैसे सिमिलरली आपको जो है वो कर्ण रोग में भी करना है, ठीक है। और आगे देखिए post operative care. Post operative care में क्या है, अब, अब जैसे आपने क्षार लगा दिया वहां पे, पेस्ट जो भी आपकी लगा दी, ठीक है। लगाने के बाद क्या है, उसको आप रुक गए उतना जो भी आपके हंड्रेड सेकेंड फिफ्टी सेकेंड जो भी है रुकना था आपने रुक लिया, ठीक है। रुकने के बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे देखिए अल्कली, अल्कली को ब्रश से रिमूव कर देना है, ठीक है। रिमूव कर दीजिए, वापस क्षार को रिमूव कीजिए आप, और इसको क्या कीजिए, हनी लगाइए, घी लगाइए मत, आपको जो है वहाँ पे हनी और घी का लगाना है। हनी घी लगाने के बाद आप क्या कीजिए, ये जो ड्रग्स हैं इनमें देखिए कौन से कौन से ड्रग्स यूज करना है, मास्तु, कन, कंजिका, ये सारे ड्रग्स जो क्यों यूज करने ये, क्योंकि वहां पे बहुत सारा पेन होने लगता है, पेन होने लगता है जैसे क्षार लगाने के बाद, तो आप क्या है स्वीट टेस्ट, एक स्वीट टेस्ट आता है वहां पे, और जो है कोल्ड पोटेंसी, ठंडा शीत जो वर्ण है, शीत, शीत वहां पे, सॉरी शीत जो है वहां पे मिलता है, मतलब आदमी को, पेशेंट को ठंडा ठंडा लगने के लिए जो है ये सारे पेस्ट लगाए जाते हैं, ठीक है। और जो है इनको सबको घी के साथ मिक्स करके लगाया जाता है। घी आपको पता है शीत है तो वहां पे जो है ठंडक महसूस होती है पेशेंट को, ठीक है। अगला देख लेते हैं, देखिए यहाँ पे पोस्ट ऑपरेटिव केयर में जो है वो अगला बोला गया है कि आप उसको खाना दीजिए, पीना दीजिए, ठीक है। और इससे क्या होगा, उसको क्लेद बनेगा बॉडी में, मॉइस्चर होगी बॉडी, ठीक है। और अगर जो क्षार का कर्म है, जैसे कि काटने का कर्म है, टीयरिंग का कर्म है, अगर वो टीयरिंग का कर्म नहीं होता है तो आपको क्या करना है, देखिए तिल और यष्टि मधु, तिल और यष्टि मधु का पेस्ट बनाइए, वहां पे लगा दीजिए, ठीक है। अब तिल और यष्टि मधु का जो पेस्ट है वहां पे लगाएंगे आप, अपने आप अल्सर जो घाव है वो भर जाएगा, ठीक है, अपने आप अल्सर घाव भर जाएगा, इनमें इतनी ताकत होती है। अब लक्षण होते हैं अलग अलग कि आपका जो क्षार दिया हुआ है वो सही लगा है नहीं लगा है, आपको ये कैसे मालूम पड़ेगा। देखिए सम्यक दग्ध लक्षण, सम्यक दग्ध लक्षण में क्या है, आपने क्षार लगा दिया, क्षार लगाने के बाद आपको देखना है कि वो एकदम जामुन जैसा, जामुन के पके हुए जामुन के जैसा जो है वो उसका वर्ण हो जाएगा, रंग हो जाएगा। अब पके हुए जामुन जैसा रंग हो गया, और वो जो सेंटर में है ना, जहाँ पे आपने क्षार लगाया, सेंटर में थोड़ा सा दबा हुआ रहेगा और साइड में थोड़ा फूला हुआ रहेगा, तो इसको क्या हो गया, ये सम्यक दग्ध लक्षण में आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला जो बोला गया है वो दुर्दग्ध लक्षण। दुर्दग्ध लक्षण में क्या है, ऑपोजिट टू जो अबव मैंने जैसे सम्यक दग्ध के लक्षण के ऑपोजिट होता है यहाँ पे, और कॉपर की तरफ पीतल की तरह जो है आपको जो है वो रंग आने लग जाएगा और बहुत ज़्यादा पेन होगा और इचिंग होगी, ठीक है। इचिंग मतलब आपकी खुजली बहुत ज़्यादा वहाँ पे उस जगह पे होगी जहाँ पे आपने क्षार लगाया हुआ है, ठीक है। और बहुत ही ज़्यादा एकदम इंटेंस पेन जो है आपको दुर-, दुर्दग्ध लक्षण में होगा, ठीक है। अब अगला जो बोला गया है वो देखिए गाइस, अतिदग्ध लक्षण। अतिदग्ध लक्षण जो है मतलब यहाँ पे जो है आप, अ, अति, अति अगर क्षार कर्म करते हो तो क्या लक्षण आते हैं वो देखिए। यहाँ पे ब्लीडिंग होने लग जाती है, फेंटिंग होने लग जाती है, लोकल बर्निंग हो जाता है और जो सेंसेशन, रेडनेस, स्वेलिंग, फीवर बहुत ज़्यादा मतलब कॉम्प्लिकेशन होने लग जाते हैं, ठीक है। फीवर आने लग जाता है, एकदम पेशेंट फेंट हो सकता है, ठीक है। और एकदम एक्सेस में अगर मैं बोलूँ तो क्या हो जाता है, too much elimination of faeces, urine और इवन डेथ भी हो सकती है रेक्टम की इंजरी की वजह से। रेक्टम खराब हो सकता है पेशेंट का और उसकी इंजरी भी हो सकती है, ठीक है। जैसा आपने अगर पाइल्स में आप ऑपरेट कर रहे हो, समझ लिया आपका गलत हो गया क्षार, अगर आपका क्षार गलत हो गया और पेशेंट को अगर कॉम्प्लिकेशन हो रही है तो पेशेंट के मरने के चांसेस भी हो सकते हैं ब्लीडिंग की वजह से मर, ठीक है। और यहाँ पे देखिए आप जैसे एक्सेसिव बर्निंग हो रही है किसी को नोज में, जैसे आपने नासा रोग में किया है क्षार, तो क्या हो जाता है, जो नेसल ब्रिज होता है वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। नेसल ब्रिज कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद क्या हो जाता है, आपका जो है वो स्मेल जो आपकी लेने की क्षमता है तो वो लॉस हो जाती है, सेंसेशन आपके लॉस होने लग जाते हैं। वैसे ईयर्स का हो सकता है और अदर जो सेंस ऑर्गन्स है उनका भी सेंसेशन लॉस हो सकता है, ठीक है। तो यही है क्षार कर्म के जो है वो अगर आप एक्सेसिव कर देते हो, अति कर देते हो, अतिदग्ध लक्षण में आपके आ जाएंगे, ठीक है। अब किसी ने अतिदग्ध लक्षण किए हैं, ठीक है, किए हैं, चलो समझ लिए अतिदग्ध हो गया। अब अतिदग्ध को रोके कैसे या फिर उस पर हासिल आ, अपना कैसे उसको ठीक कैसे कर सकते हैं आप। अब ठीक कैसे करेंगे हम लोग, देखिए यहाँ पे जो सार सब्सटेंस है, सार सब्सटेंस यानी आपका जो आम्ल, आम्ल जो चीज़ है, देखिए आम्ल जो भी सब्सटेंस है उनका जो है सेक दीजिए आप, सेक दीजिए यानी आपको वहाँ पे स्वेदन करना है, ठीक है। उसके बाद आपको लेपन करना है हनी का, घी का, आपका घृत का और तेल का। ये क्या हो जाता है, शीत होता है, शीत होता है, ठंडक, जो जो चीज़ आपकी वहाँ पे ठंडक प्रदान करे वो चीज़ आप कीजिए, ठीक है। और वात पित्त आहार फूड दीजिए जो कि वात और पित्त को कम करे, ऐसे ऐसा खाना दीजिए पेशेंट को ताकि वो क्या हो जाए, वो वहाँ की उसकी बर्निंग जो एक्सेसिव बर्निंग हो रही है वो कम हो जाए, ठीक है। तो इसको अतिदग्ध लक्षण को ठीक करने का यही तरीका है, ठीक है। अगला जो बोला गया है देखिए सार, सार सब्सटेंस कैसे होते हैं, वो कोल्ड इन टच होते हैं, मतलब टच में जो है वो कोल्ड होते हैं, ठंडे होते हैं, शीत होते हैं, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पे स्वीट इन टेस्ट होते हैं जब वो अल्कलाइन सब्सटेंस के साथ मिल जाते हैं, वो मधुर, मधु जो है, मधुर जो है वो टेस्ट बनाता है जब वो अल्कलाइन सब्सटेंस के साथ, क्षार के साथ मिल जाता है। कौन सा, आम्ल जो सब्सटेंस है, आम्ल सब्सटेंस, सार सब्सटेंस, ठीक है। अगला बोला गया है It is advice to wash wounds with alkalis of kshar substance. ऐसा क्यों बोला गया? देखिए, क्षार करने के बाद आपको जो है उसको वॉश क्यों करना है? ऐसा अम्ल अम्ल जो है ड्रग से वॉश इसलिए करना है ताकि वहाँ पे जो है ठंडक बनी रहे और पेशेंट को कोई भी दिक्कत ना आए। अगर देखिए इतना ही सारा आपको जो है क्षार कर्म में याद रखना है। पहली बात तो है क्षार कर्म करते कैसे, क्षार होता क्या है और उसके लक्षण क्या क्या है और अलग अलग क्षार कहाँ पे यूज होते हैं और क्षार बनता कैसे। जैसे मध्यम क्षार हो गया, फिर आपका तीक्ष्ण क्षार हो गया, मृदु क्षार हो गया, ये सारा आपको याद रखना है क्षार कर्म में, ठीक है। इतना ही सारा क्षार कर्म में आपको फर्स्ट ईयर में याद रखना है। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा है गाइस तो आप प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए गाइस, क्योंकि ऐसी वीडियो आपको जो है वो कहीं नहीं मिलेगी, यूट्यूब पे आपको कहीं नहीं मिलेगी। जो मैं बता रहा हूँ ना वो यहीं पे मिलेगा आपको। और ऐसी वीडियोस के लिए आप है ना हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.